हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। और अभी सुबह का चाय से शुरुआत हो रही थी और सब्ज़ी भी बन रही थी एक तरफ। तो ये सब्ज़ी ना मेरा मतलब कि ये वीडियो जो है ना मेरा दो दिन का है और इसीलिए मैंने पहले से ही बता दिया है कि दो दिन का वीडियो है ये। और यहाँ पे मैंने अपनी चाय चढ़ा दी है और यहाँ पे मेरा सब्ज़ी बन रहा है, आलू, गोभी, मटर। तो और ये अपना पूजा कर रहे हैं क्योंकि मैंने ना पूजा कर लिया था और उसके बाद ये लोग अभी आधा जन सोए हैं, आधा जन उठ गए हैं। तो बस तो सुबह सुबह इसी तरह से हमारा मतलब शुरुआत होता है। तो यहाँ पे ना देखिए मैंने सब्ज़ी जो बनाई थी ना तो आधा तो मैंने खिचड़ी में चढ़ा दिया है, चावल भिगो के रखी थी मैंने, क्योंकि आज ना मतलब कि फटाफट से यही बना देती हूँ, क्योंकि ज़्यादा सब्ज़ी वगैरह कुछ था नहीं घर में तो और दो तरह का चीज़ बनाना था तो एक सुबह का इन लोग का टिफ़िन का भी हो जाएगा और यहाँ पे ये खाने का भी हो जाएगा। तो इसमें दाल चावल अलग से बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही मैंने इसमें दाल डाला है, सिर्फ सब्जी चावल में ना सब्जी डाल दिया है मैं मसाला भून उन के और बस ये हमारा खिचड़ी तर के तैयार हो गया। और मैंने इसको घी से और लहसुन से फ्राई कर दिया है और बाकी सारे मसाले पहले ही डाल दिए थे। सब्जियों में जो डाला था ना तो बस वही डाला, ऊपर से एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डाला है। और घी डाल दिया है, मतलब घी का तड़का। और उसके बाद रोटी वगैरह मैं पहले ही बना के रख दी थी, क्योंकि ये टिफ़िन के लिए रोटी बना के ही रखना पड़ता मुझे। तो एक बार तो मैंने इसे कपड़े से ढक दिया था, फिर ये भीग जाता है, तो इसीलिए फिर ऊपर से कागज़ लगा के टिफ़िन में मतलब रोटी और सब्ज़ी दे देती हूँ इन लोगों को। और ये वाली सब्ज़ी आधा तो मैंने सब्ज़ी उसमें डाल दी और ये थोड़ी सी सब्ज़ी मैंने इन लोगों का टिफ़िन के लिए बचा लिया है। तो आलू गोभी मटर की सब्ज़ी है। और उसके बाद यहाँ पे ना अभी मेरा मतलब थोड़ी तैयारी और कर लेती हूँ। शाम के, शाम का जैसे शाम का टाइम हो गया था, तो यहाँ पे ना मतलब कि ये ना मतलब मैंने इसी में मतलब सब चीज़ डाल के रखा हुआ था, तो वही मैं खोज रही थी कि मुझे कुछ मिल नहीं रहा था। एकदम मतलब ऐसा होता है ना कि कभी-कभी मतलब कहाँ रख देती हूँ कोई चीज़ और मुझे मिलता ही नहीं है। तो कितने सारे डिब्बे मैंने खोल के देखे, तब कहीं मुझे जो चीज़ चाहिए होती है ना कभी-कभी मुझे नहीं मिल पाती है। तो यहाँ पे देखिए अभी मैंने अपनी सब्ज़ी बनाना स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पे सारे काम हो चुके थे। और ये वाला ना ये मतलब ये एक दिन पहले का जो फारा मैंने बनाया था ना, तो बस वही पड़े हुए थे, तो वही मैं डोलची में खोज रही थी कि कहाँ मैंने रख दिया, मुझे दिख नहीं रहा। मैंने इधर पूरा चेक कर लिया था, फिर घर के अंदर रखा हुआ था, तब मैं उठा के लाई और इसको है ना फ्राई करने लगी। तो सुबह के समय तो ये तो एक दिन पहले बना था मेरा, और अभी सुबह के नाश्ते के का जो था ना तो वही मैंने इसी को फ्राई करके सबको दे दूँगी और हम मैं भी खा लूँगी। तो बस इसी को फ्राई कर रही थी अभी। तो ये थोड़े से तेल में फ्राई हो जाते हैं, क्योंकि ये तो भाप में बना हुआ है ही है, और उसके बाद थोड़े से तेल में मतलब ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही तेल तेल में गर्म हो जाएगा बस, ऐसे हल्का हल्का सा फ्राई कर लिया था और उसके बाद ये सॉस के साथ हम लोग खा लेंगे। और काफ़ी अच्छा लगता है ये चने की दाल का और ये चावल का आटा में जो बना हुआ रहता है ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये आटे से भी बन जाता है, लेकिन आटा वाला उतना टेस्टी नहीं होता, वो बहुत, और ये ज़मीन पे थोड़ा गिर गया था तो मैं बाहर हाथ धोने चली गई थी पोंछ के, और उसके बाद आगे खाना खा लूँगी। और सभी को खाना वगैरह जो भी मेरा बना हुआ था दे दिया मैंने, निकाल दिया है। खिचड़ी जैसे बनाया था ना वही, और टिफ़िन में रोटी सब्ज़ी दे दिया है और मैं अपना ये खा लेती हूँ। और खाने के बाद ना मतलब कि अभी पीछे देख सकते हैं कपड़े वगैरह रखे हुए हैं, वो सब अभी गिर गए थे तो वो तय करके रखे, रखूँगी अभी। तो खा लेती हूँ फिर, क्योंकि और भी काम अभी घर में जित, जितना भी काम कर लो, ठंड में ना मतलब इतना काम बढ़ जाता ना मेरा कि क्या ही बताऊँ। मतलब सभी का बढ़ जाता है, मेरा अकेले का नहीं, सभी का बढ़ जाता है। और यहाँ पे टीवी चल रहा था तो टीवी भी देख रही थी। और अभी ये सब्ज़ी की तैयारी कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह में तो मेरी जो बना था बन गया था, फिर अभी शाम का टाइम हो गया है तो शाम को ना अभी ये चिकन लेने गए हैं तो वही बना दूँगी इन लोगों के लिए। तो अभी मैं प्याज वगैरह कट कर रही हूँ, प्याज, अदरक, लहसुन ये सब होते हैं ना तो ये सब बहुत ज़्यादा इसमें लगते हैं। तो और ये प्याज ऐसा है ना कि इससे आँख बहुत ज़्यादा जल रहा है मेरा, तो फटाफट से मैं प्याज छील के इसको पानी में डाल दूँगी, तो उससे क्या है ना थोड़ा जलन कम हो जाएगा। और ये छोटे प्याज है ना बहुत ज़्यादा जलन मारते हैं आँख में, और मेरा तो मतलब आँख एकदम लाल हो गया था छीलते छीलते। और उसके बाद प्याज हो गया था तो फिर लहसुन और अदरक छील के रख लूँगी, क्योंकि एक दो ठो में नहीं होता, इसमें बहुत ज़्यादा लगता मसाला में। लहसुन, अदरक, प्याज सभी को छीलने में टाइम भी लग जाता है। और ये छोटे प्याज ना आँख में बहुत जलन मारते हैं, जो बड़े साइज़ के होते हैं ना वो नहीं होते हैं। तो उसके बाद जितना भी था ये सब कचरा मैं पॉलीथीन में भर लिया मैंने, और सारे मसाले जो भी थे ये सब कट करके रख लिया है। और अभी इनको पीसना भी है। फिर ये ना मेरा गैस पे नहीं बनाना है, स्टोव में ही बनाऊँगी मैं, क्योंकि ये सब चीज़ें ना स्टोव में मतलब। और ये मटर थे तो ये ना ये कल के लिए आए थे, तो मैं मैंने सोचा कि इसे भी छील लेती हूँ, फिर सुबह उतना टाइम नहीं मिल पाता है, तो अभी छील के रख दूँगी ना तो सही रहेगा। फिर सुबह में थोड़ा सा इसे पानी में उबाल के फिर यूज में लेती हूँ, क्योंकि अभी के ये जो मटर है ना काफ़ी सूख जाते हैं और इसके जो दाने ना बहुत सब्जी बनाने के बाद भी कड़े ही रह जाते हैं मतलब। तो ये देखिए मेरा मटर भी हो गया है बातों बातों में, और इसके सारे छिलके मैंने अलग हटा के रख दिए हैं बाहर में मतलब।
पॉलीथीन में डाल के बाहर में ही रख दिया मैंने। और ये बैक कैमरा से ना जैसे लाइटिंग ही ठीक से नहीं आती है और रियल वाले से ही सही रहता है। तो ये मेरे गलती से टिप मतलब हो गया था हाथ से और इसे मैं अभी अंदर बाहर मेरा काम बहुत मतलब हो, जाड़े के सीज़न में ना एक एक ऐसा नहीं होता है कि एक बार जो बनाओ तो गर्मी में सही रहता है। एक बार सुबह बना लो चाहे शाम बना, और जाड़े में तो दिन भर ही लगी रहना पड़ता है, कभी कुछ बनाओ कभी कुछ। और अभी देखिए ये मसाला मैं पीस लेती हूँ, ये अभी चिकन लेने गए हैं, अभी आए नहीं है, तब तक मैंने मसाले की तैयारी कर लेती हूँ। और ये जब आएँगे ना तब तक मेरा आधा काम हो चुका होगा। तो पहले मैं लहसुन और अदरक का पेस्ट कर लूँगी सिल पे, क्योंकि ये ज़्यादा मिक्सर में ना ये इतने से पीसे नहीं जाते, इसीलिए मैं हाथ से ही पीस लिया मैंने, क्योंकि यही पीसना था। और प्याज तो वैसे भी भून भून के ही गल जाएगा। तो बस यहाँ पे देखिए सिल पे मैंने पीस के और सिलबट्टा को रख दिया धो के, और ये हो गया मेरा। और यहाँ पे जो कपड़े पड़े थे ना तो वो सुबह से पड़े ही रह गए, तय ही नहीं किए थे मैंने। तो बस अभी मैं इनको सब समेट के रख दूँगी, क्योंकि काम ठंड की वजह से ना मतलब कोई काम करने का इच्छा ही नहीं हो पाता है। मतलब अभी रखे हुए था तो अभी करेंगे अभी करेंगे करते करते ना पड़े ही रह गया। फिर फिर अभी मैंने सोचा कि नहीं अब कर ही देती हूँ, क्योंकि फिर रात हो जाएगा तो फिर और इधर से उधर हो जाएगा, फिर धोने वाले कपड़े और नहीं धोने वाले कपड़े एक हो जाएँगे। तो फिर मैंने थोड़े से ही कपड़े हैं, पहले इनको तय करके रख दूँगी, फिर उसके बाद अभी स्टोव वगैरह जल ये आए नहीं है तब तक मैं ये काम कर लूँगी, और फिर उसके बाद स्टोव वगैरह जला के चिकन बनाना स्टार्ट कर दूँगी। और अभी मुझे आटा भी लगाना है, रोटी भी बनानी है। तो बस पहले मैं सोच देखती हूँ क्या कर, अगर ये आ गए होंगे तो पहले वो कर लूँगी, अगर नहीं आए होंगे तो पहले रोटियाँ सेक लूँ लूँगी। तो बस ऐसे ही मेरा काम दिन भर चलता ही रहता है। और ये ना पकौड़े लेके आके रख दिए थे पहले ही, तो आलू के हैं, तो ये अच्छा लगता है। फ्रे वो जो नहीं होता आलू का, वही वाला है ये, तो सॉस वगैरह से भी अच्छा ही लगता है। और और मुझे ऐसे ही खा लिया था मैंने। और उसके बाद देखिए मैं यहाँ पे आ गई, क्योंकि ये अभी आए नहीं थे। मैंने इतने सारे काम कर लिए, कपड़े तय कर लिए, मसाला तैयार कर लिया। फिर मैंने सोचा कि आटा लगा के रोटी बना लेती हूँ, क्योंकि और मैं तावा देखिए मेरा पूरा जल गया था, किनारे किनारे से पराठे वगैरह बनाती हूँ ना, तो बस। और यहाँ पे देखिए मैंने थोड़े से आटा लगा के और रोटियाँ सेकना स्टार्ट कर दिया है। और मेरा रोटी बन जाता है तब भी ये नहीं आते हैं लेके। तो बस बातों बातों में मैंने सोचा कि बैठने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठंड का सीज़न है, बैठूँगी तो और टाइम हो जाएगा। तो पहले मैंने अपना रोटी बनाना ही ठीक समझा। तो मुझे एक एक करके सारे रोटी मैंने फुला फुला के मैंने तावा पे ही दिखा दिया, क्योंकि मेरा तावा ना इतना भारी है ना कि उतार उतार के सेकना ना संभव नहीं होता, बहुत भारी है। एक हाथ से भी नहीं होता है मुझसे उतारना, इसको दो हाथ लगते उतारने में, काफ़ी भारी है ना इसीलिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने रोटी बनाती जा रही हूँ, सेकती जा रही हूँ। तावा एकदम गर्म हो गया है, इतना ज़्यादा गर्म हो गया ना कि आँच अगर धीरे भी कर दो ना तो तीन चार रोटी सीख जाएँगे। तो ये देखिए तवा बहुत ज़्यादा गर्म था, तो देखिए फटाफट से मेरा रोटी भी फूलते गया और सारी रोटी मेरे बन गए हैं और मैंने ढक्कन लगा दिया है। और उसके बाद ये बर्तन मैंने वहाँ पे पानी में डाल के रख दिया, क्योंकि ये जाड़े में ना सूख जाते हैं तो बस। और अब मैं स्टोव जला लूँगी, क्योंकि अभी तक ये आए नहीं हैं। और मेरा स्टोव में प्याज वगैरह फ्राई करूँगी तब तक शायद आ जाए, क्योंकि प्याज गलने में भी टाइम ही लगता है और स्टोव जला के तो थोड़ा टाइम लग ही जाता है ना। और ये स्टोव जला के ना दो फ़ायदे होते हैं कि थोड़ा हाथ पैर में सेक भी लो और गर्माहट भी आ जाती है। और यहाँ पे ये देखिए मैंने स्टोव जला के और इसमें तेल और तेज़पत्ता सभी कुछ डाल दिया है और प्याज डाल के थोड़ा सा लाल करूँगी तब तक ये आ जाएँगे तो मेरा काम फिर फटाफट से हो जाएगा। फिर उसके बाद मुझे रोटी तो बना ही लिया, फिर उसके बाद प्याज सीख ही रहा था तबले ही आ गए। तो अभी मैंने इस टाइम पे ना प्याज सिक जल जल ना जाए इसलिए मैंने आँच धीमी कर दिया है स्टोव का है ना। तो बस उसके बाद ये धो के इसमें डलवा दिया, डलवा देती हूँ मैं। और इसको ना ढक ढक के ही भून लूँगी ताकि प्याज तो मेरे पूरे गल चुके हैं और अब चिकन ये डाल दिया है इन्होंने। और इसके बाद मैं इसमें सारे मसाले जो कि मैं पहले से ही निकाल के रख ली थी, रोटी बनाने से पहले ही रख लिया था मैंने। और उसके बाद पानी वगैरह डाल डाल के इसे ढक दूँगी ताकि ये धीमे धीमे आँच में अपना होता रहेगा और मुझे भी राहत मिलेगी अपना। और मैं अपना अंदर बाहर कुछ कुछ कर ही रही हूँ, बैठ नहीं रही हूँ शांति से। और यहाँ पे ना इसका मतलब ढक के मैंने आँच को ना बहुत ज़्यादा धीमा कर दिया था और सामने से बात भी करती जा रही हूँ और काम भी करती जा रही हूँ। तो देख सकते कितना ज़्यादा धुआँ निकल रहा है, भाप। तो बस ढक के पकाओ ना तो जल्दी हो जाता है, बेसी टाइम नहीं लगता। तो अभी मुझे चावल भी बनाना है और ये देखिए इसके अब अब इसके बिल्कुल पास में बैठ गई हूँ क्योंकि अब है ना मतलब इसमें पानी भी डालना है क्योंकि ये भून प्याज जो डाला था मसाला तो उससे देख, दिख भी नहीं रहा है, इतना ज़्यादा धुआँ निकल रहा है ना कि क्या ही बताऊँ। तो ये ठीक से मैं दिखा ही नहीं पा रही हूँ, धुआँ बहुत ज़्यादा निकल रहा है। फिर उसके बाद ये कढ़ाई में लगने लगा था तो फिर मैंने इसे।
कढ़ाई में लगे ना, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डाल दिया है। और कितना पानी डालना है उतना मैं बाद और डाल दूँगी। और ये पानी ठंडा मैंने नहीं डाला है, क्योंकि ठंडे पानी से ना चिम मतलब वो होते हैं ना चिम्मड़ जैसे हो जाते हैं तो वो पानी तो मैंने पहले ही खोला के रख लिए थे। और उसके बाद मैंने चावल गरम गरम चावल बना दिया है, ये देखिए। और फिर सब इनको खाना मैं दे देती हूँ और चिकन बन गया है। तो ये चिकन सभी लोग आ गए हैं घर में, सभी को खाना निकाल दूँगी। गरम गरम चावल है और चिकन है। तो ये चिकन ये अपना निकाल ले रहे हैं और मैं यहाँ पे इनको खाना दे दिया था। फिर ये नेक्स्ट मॉर्निंग का है। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ़ मेरी कढ़ाई चढ़ाया हुआ है मैंने और उसमें लहसुन और मिर्ची का तड़का दे के और ये मेथी का साग था जो मैंने कट करके रखा था और यहाँ पे मेरा हलवा भी बना रही थी सुबह का नाश्ते में। तो सभी को हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है तो हलवा मैंने बना दिया है। और यहाँ पे देखिए साग अभी पूरा कढ़ाई भरा हुआ था और अभी एकदम ज़रा सा हो गया। ये मेथी के साग थे और यहाँ पे मैंने देखिए मेरा दोनों काम एक साथ हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने हलवा भी बना लिया है और एक तरफ़ मेथी का साग भी बन गया मेरा। तो आप लोग भी आ जाइए, पहले भगवान जी को भोग लगा दिया मैंने, इन लोगों को दे दिया निकाल के चढ़ा देंगे और मैं अपना फिर सभी को मैं ला ला के देती जा रही हूँ हलवा। और आप लोग भी आ जाइए गर्मा गर्म ठंडी के सीज़न में हलवा और ब्रेड लाए थे तो ब्रेड के साथ ही खा लेंगे ये लोग। हलवा है और ब्रेड है। और मुझे नहीं पसंद है तो मैं अपना नहीं खाती हूँ। और उसके बाद ये अभी पनीर मंगवा लिया था मैंने और मटर कल का जो छील के रखा था मैंने तो उसे मैंने पानी में ना गर्म करके उबाल लिया है क्योंकि बहुत कड़े हो जाते हैं। और ये यहाँ पे देखिए पनीर वगैरह फ्राई कर लिया है और ये मसाले को जितना भी प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन का पेस्ट करके और मटर को ना एक बार उबाल दिया था, उसके बाद देखिए तेल में फ्राई करके उसके बाद मसाले के साथ भी काफ़ी देरी भूनती हूँ मैं और सभी मसाले मैंने डाल दिए हैं और अच्छे से पकाया था तब भी और उसके बाद उसमें थोड़ा सा मैंने दूध डाल दिया है, मलाई जो ऊपर ऊपर में पतली सी मलाई आती है ना, वही डाल के उसके बाद अभी सीधे सब्ज़ी बन गई थी और उसके बाद अभी सीधे रात में ही मिल रही हूँ एक ही बार में, क्योंकि सुबह का खाना पीना सब होने के बाद काफ़ी मतलब थक गई थी तो फिर हम लोग सो गए थे। फिर शाम को उठी, शाम को भी बहुत ज़्यादा काम थे हमारे घर में। देखिए कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। तो सब्ज़ी तो मैंने सुबह मटर पनीर की बना के रख दी थी, तो इसलिए शाम को उतना कुछ काम नहीं था, सिर्फ आराम से बैठे थे, सोए थे।
और फिर उसके बाद मैंने आटा वगैरह लगाया और उसके बाद पूड़ियाँ तलना स्टार्ट कर दिया मैंने, क्योंकि पूड़ी पूड़ी है और सब्ज़ी है। तो यही आप लोग भी आ जाइए पूड़ी और सुबह की मटर पनीर की सब्ज़ी बना के मैंने रख दिया था। आप लोग भी खा लीजिए गर्मा गर्म कचौड़ी की तरह बना के रखा था। और ये देखिए, ये लोग अपना मोबाइल लेके बैठे हैं, कुछ टीवी देख रहे हैं और हम, मैं सबका खाना निकाल देती हूँ। ये भी अपना खाना खा रहे हैं, निकाल दिया मैंने इनको पहले। और तो चलिए इस वीडियो को ये एंड करती हूँ, मिलती हूँ अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।